भगत सिंग, हम इंडियास के लिए एक नाम ही नहीं, एक इमोशन है दोस्तों एक साधानट से परिवार में, एक साधानट से महोल में पैदा हुए ये बच्चा आखिर कैसे और क्यूं बना इंडिया का सबसे बड़ा फ्रीडम फैटर जानेंगे इस वीडियो में भगत सिंग का जन, 1907 में लियालपूर विलेज लाहॉर में सरदार किशन सिंग और महा विद्यावती कौर के घर पर पंजाब में हुआ था जो कि अजादी के बाद अब पाकिस्तान का हिस्सा है इनका परिवार महारिशी देयानन सरस्वती को बहुत जादा मानता था और इसी वज़ा से भगत सिंग ने ब्रिटिश स्कूल में ना पढ़कर डियेवी से अपनी स्कूलिंग की भारत की आजादी की कोशिशें देश में जोर शोर से चलना शुरू हो चुकी थी और भगस सिंग को अकसरी इदर उदर आते जाते वक्त अंग्रेजो भारत छोड़ो हमें आजादी चाहिए और इसी टाइप की कई सारी बाते और नारे सुनने को मिलते रहते थे और यही आजादी शब्द कही न कहीं के सब कॉंशिस माइंड में जगा बना चुकी थे जिसको बढ़काने के लिए बस जुरुवत थी तो एक चिंगारी की और यह चिंगारी उन्हें मिली 1919 में 13 अप्रेल 1919 को जब अमरीस सर में जर्नल डायर ने जलियाँ वाला बाग हत्याकान को अंजाम दिया उस वक्त भगस सिंग सिरो 12 साल के थे इस हत्याकान के बारे में सुनकर 12 साल के भगस सिंग अंदर तक हिल गए और अपने घर से निकल कर इन्होंने जलियाँ वाला बाग की तरफ चलना शुरू कर दिया और वहाँ पहुँचकर जब उन्होंने चानों तरफ कटे हुए अंग और खून ही खुन देखा न तो उनकार रोना निकल गया लेकिन जब रोकर वह चूप हुए न तब वो भगस सिंग वो 12 साल का बच्चा नहीं बचे थे उनकी लाइफ का पूरा मीनिंग ही उस दिन बदल चुका था वो घर आये तो देखा कि उनके पिता खेट की तरफ जा रहे थे उनने पिता से पूछा कि आप कहा जा रहे हो तो वो बोले कि मैं खेट में जा रहा हूँ आम की गुठ्टेने लेके इन्हें खेट में लगा हूँ जिससे पेड़ बनेंगे और पेड़ पर बहुत सारे आम लगेंगे तो इस पर पता है उस 12 साल के बच्चे भगसिंग ने क्या कहा उसने कहा कि मैं इस खेट में बंदूक की फसल लगाना चाहता हूँ जिससे बंदूकों के पेड़ बने जिसमें बहुत सारी बंदूके लगें ताकि मैं अंग्रेजों से लड़ाई कर सकूँ और देश को आज बहुत जादा परभावित हुए और उन्होंने कॉलेज छोड़कर मार्च 1926 में नौजवान भारस हवा की स्थापना की लखनौ के काकूरी कान की हीरिंग में जब पंडित राम पर साथ बिस मिल और उनके 5 साथियों को फांसी और 16 अन्य को अजीवन कारावास की जब सजा स तो उस बास से बगह सिंग को इतना ज़ादा गुसा आया कि उन्होंने अपनी पार्टी नौजवान भारस हवा को चंदर शेकर अजाद की पार्टी हिंदुस्तान रिपब्लिक असोसेशन में मिला लिया और दोनों ने मिलकर इस पार्टी को एक नया नाम दिया हिंदुस्तान सोचलिस्ट रिपब्लिक असोसेशन इस पार्टी का मकसद सेवा त्याग और दर्द जहल सकने वाले जो शिले युवक तयार करना था जो वक्त पढ़ने पर बेखाफ होकर अग्रेजों का सामना कर सके इसकी अगले ही साल घरवालों के इनके शादी के लिए देने पर ये घर छोड़ कर कानपूर भाग गए और पीछे फैमिली के लिए एक लेटर छोड़ गए जिसमें लिखा कि मेरी जिंदकी दुनिया के बाकी किसी भी सूख्या आराम या भोग के लिए नहीं है और ये सिर्फ और सिर्फ अपने देश के लिए बनी है और देश क 26 में हुए लाहौर बॉंब ब्लास में शामिलते और उन्हें गिरफतार कर लिया गया 40 दिन जेल में रहने के बाद 60,000 रुपे की जमानत पर उन्हें रिहा कर दिया गया बिटी सरकार ने 1928 में भारत में पॉलिटिकल कंडिशन का जैजा लेने के लिए साइमन कमिशन का इसमें बहुत से करांती कारी भाईयों को गंभीर चोटे आई पर लाला लाजपतराय को इतनी बुरी तरह से पीटा गया कि उनकी हालत गंभीर हो बे और इसके कुछी दिन के बाद 17 नवंबर 1928 को इनकी डैथ भी हो बे इस घटना के बाद भगस सिंग, चंदर शेखाराज शिवराम राजगूरू और सुकदेव थापर ने लाला जी की मौत का बदला लेने की ठान ली, 17 दिसंबर 1928 के दिन शाम को सवाचार के आसपास लहोर कोत वाली से एसपी सैंडर्स पुलिस चोगी से भाहर निकला, जैकोपाल को लगा कि यही जेमस एसकोट है और इसने बा आगे बढ़ने की कोशिश भी की ना, तो गोली सीधा तुम्हारे सीने में उतार दूँआ, पर वो नहीं माना, और आजाद ने उसे गोली मार कर वोही डेर कर दिया, इस तरह इन्हों ने अपनी तरफ से लाला लाज पतराय की मौत का बदला ले लिया था, पर उन्हें पता नहीं देता है, और उनके कान अब बलास से खुलेंगे, और ये करने की पीछों का मकसद सारवजनिक सुरक्षा विधेयक और व्यापार विवाद अधिनियम के खिलाफ विरोध करने का था, ये दोनों बिल विधान सभा में खारिज कर दे गए थे, पर उस वक्त के वाय सरा ये अपनी स्पेशल पावर्स का इस्तमाल करके ये बिल पास करवा दिये थे, जो कि भारतिय जनता के हित में बिल्कूल भी नहीं थे, इसी रादे के साथ 8 अपरेल 1929 को भगस सिंग और उनके साथी बटु केशवर दत ने सेंटरल लेजिसलेटिव असेमली में दो बॉम ब अफतार किया गया और उनके खिलाफ के साथ होने वाले बरताओं और बेसिक सुविधाओं के खिलाफ उनने और उनके साथ जेल में कैद एक नए साथी जतिन दास ने भूख हरताल चुरू कर दी, पर अंग्डेजी सरकार ठस से मसने हुगा और काफी की भूख हरताल के बा वोट ने भगज सिंग और उनके साथियों को ASP Sanders और हवलदार चानन सिंग की हत्या के साथ साथ और भी कई सारे मावलों में दोशी पाते हुए भगज सिंग, राजगुरू और सुखदेव को फांसी की सजा सुनाते ही दंगों के डर से लाहूर में अंग्रेजी सरकार ने धा साथ के आसपास इन तीनों देश भगतों को फांसी पर चड़ा दिया दिया, फांसी की सजा से पहले भगज सिंग ने अपनी माँ से कहा था कि फांसी के बाद मेरा मृत श्री लेने के लिए तुम मता ना मा, क्योंकि तुम ये देख नहीं पाऊगी और तुम्हें रोना आ जाएगा और मैंने चाहता कि कोई भगस सिंग की मा को रोते हुए देखे, तेरा बेटा देश के लिए पैदा हुआ था और देश के लिए जा रहा है, फांसी के बाद अंग्रेदी सैनिकों का प्लैन, इनकी बॉड़ी को ठिकाने लगा देने का था, उन्होंने इनकी इनकी शहीदी के ठीक 16 साल के बाद 1947 में फाइनली इंडिया अंग्रेजों की कैस से आजाद हुआ, धन्य है हम लोग जो हमारे पास में भगसिंग जैसे वीर पैदा हुए, इनका बलिदान भारत देश हमेशा याद रखेगा, और हमारी आने वाली पीडियों को भी हमेशा प्रेडित करता रहेगा, भारत के इस बेटे को हमारा कोटी कोटी प्रणाम और दिल से सलाम, वीडियो अच्छा लगा दोस्तों तो प्लीज लाइक करके होसला बढ़ाईएगा, और ऐसे ही वीडियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, जल्दी मिलते है एक और अच्छी वीडियो के साथ तब तक के लिए शबक है